हेलो फ्रेंड्स, आप सबका Govind Lectures में हार्दिक स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो कक्षा 10 विज्ञान विषय के अध्याय 13 के अंतर्गत हमारी 3 क्लास ऑलरेडी हो चुकी है। आज हमारी क्लास नंबर 4 है, जिसमें हम प्रत्यावर्ती धारा और घरेलू विद्युत परिपथ के बारे में समझेंगे और इसी के साथ आज हमारा चैप्टर भी खत्म हो जाएगा। इसकी अगली क्लास में हम पाठ के भीतर दिए गए प्रश्न, उसके बाद अभ्यास के प्रश्न और उसके बाद महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव्स की चर्चा करेंगे। तो हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी प्रत्येक क्लास की जानकारी आपको समय पर मिल सके। तो चलिए अब हम क्लास शुरू करें। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं प्रत्यावर्ती धारा की, कि प्रत्यावर्ती धारा क्या होती है। तो आप सब जानते होंगे कि विद्युत धारा दो प्रकार की होती है, एक दिष्ट धारा और एक प्रत्यावर्ती धारा। दिष्ट धारा को हम डीसी करंट बोलते हैं और प्रत्यावर्ती धारा को हम एसी करंट बोलते हैं, अल्टरनेटिव करंट बोलते हैं। ठीक है, अब जो दिष्ट धारा होती है उसका मान सदैव फिक्स होता है, उसमें कोई कमी पेशी नहीं होती है। ठीक है, यानी उसकी दिशा में कुछ भी परिवर्तन नहीं होता है, वो हमेशा कांस्टेंट चलती है। जबकि जो प्रत्यावर्ती धारा है, प्रत्यावर्ती धारा का मान समान समय अंतरालों के पश्चात इसकी जो दिशा है वो दिशा में क्या होता है, परिवर्तन होता है। यानी डीसी करंट डायरेक्ट करंट होता है, उसकी दिशा में कुछ भी परिवर्तन नहीं होता है। लेकिन ऐसी विद्युत धारा जो समान समय अंतराल के पश्चात अपनी दिशा को क्या कर लेती है, बदल देती है, उसमें परिवर्तन कर लेती है, उसे प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं। जैसे आपको चित्र दिख रहे होंगे, यहां पर देखो ये डायरेक्ट करंट है। डायरेक्ट करंट का जो ग्राफ है वो बिल्कुल एकदम सीधी लाइन बनती है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई कमी पेशी यानी उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलता है। जबकि जो प्रत्यावर्ती धारा है उसमें हमें क्या देखने को मिलता है, उसमें हमें परिवर्तन देखने को मिलता है। जैसे यहां पर इसके अगर आलेख को देखें तो यहां पर ये मध्य बिंदु है जीरो, तो यहां पर एक बार ये अधिकतम और एक बार ये वापस यहां पर और एक बार ये माइनस वन पर आएगी। यानी प्रत्यावर्ती धारा का जो मान है वो क्या होता रहता है, वो परिवर्तित होता रहता है। समान समय अंतराल के बाद इसका मान क्या होता है, इसका मान परिवर्तित होता रहता है। तो हम कहेंगे ऐसी विद्युत धारा जिसका मान समान समय अंतराल के पश्चात क्या होता है, बदलता रहता है या उसकी दिशा बदलती रहती है, उसे हम प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं, यानी एसी करंट कहते हैं। आगे बात करते हैं प्रत्यावर्ती धारा का लाभ क्या है और हानि क्या है।
तो प्रत्यावर्ती धारा का लाभ यह है कि जो प्रत्यावर्ती धारा है उसको हम सुदूर स्थानों तक, यानी बहुत दूर स्थानों तक बिना अधिक ऊर्जा क्षय के क्या कर सकते हैं, प्रेषित कर सकते हैं। यानी एसी करंट को एक स्थान से दूसरे स्थान तक बहुत अधिक दूरी तक उसके मान में बहुत कम क्षय या लॉस किए हुए हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं। लेकिन डीसी करंट को हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक जिनके बीच की दूरी बहुत ज्यादा है उसे हम नहीं ले जा सकते। वो क्या हो जाएगा, धीरे धीरे उसके मान में कमी आना शुरू हो जाएगी। लेकिन प्रत्यावर्ती धारा में ऐसा नहीं होता। अब इसकी हानि भी है। हानि क्या है कि प्रत्यावर्ती धारा को स्टोर नहीं कर सकते, किसी एक किसी स्थान पर हम स्टोर या संचित नहीं कर सकते। अब आप कहोगे सर हम बैटरी में तो करते हैं, तो भाई बैटरी में डीसी करंट होता है, दिष्ट धारा होती है, दिष्ट धारा को स्टोर किया जा सकता है, लेकिन प्रत्यावर्ती धारा को स्टोर नहीं किया जा सकता। जो आपका इन्वर्टर होता है वो इन्वर्टर के ऊपर जो यूपीएस लगा होता है वो विद्युत जो एसी करंट आता है उस एसी करंट को डीसी करंट में बदलकर आपकी बैटरी में स्टोर करता है। और जब वापिस बैटरी से करंट आपके उपकरणों में जाता है तो बैटरी से आने वाला जो डीसी करंट है वो उस यूपीएस के द्वारा वापिस एसी करंट में बदला जाता है, जब आपके घर के उपकरण जलने लगते हैं। तो ये हो गया प्रत्यावर्ती धारा के बारे में। ठीक है, आगे बात करते हैं दिष्ट धारा जनित्र, डीसी जनित्र। कौन सा? दिष्ट धारा जनित्र। हमने एसी जनित्र पिछली क्लास में पढ़ लिया था, तो अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप उसको अच्छे से पढ़ लें। तो देखें, जो जनित्र होता है वो क्या काम करता है, वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का काम करता है। किसको? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का काम करता है। अब पिछली क्लास में हमने जो जनित्र पढ़ा था वो यांत्रिक ऊर्जा को एसी करंट में बदल रहा था, लेकिन यहाँ पर यांत्रिक ऊर्जा कौन से करंट में बदलेगी? डीसी करंट में। तो देखो, दिष्ट धारा प्राप्त करने के लिए विभक्त वलय प्रकार के दिक् परिवर्तक का उपयोग किया जाता है। विभक्त वलय क्या करते हैं? विद्युत धारा की दिशा को परिवर्तित करने का काम करते हैं। और जो हमने पढ़ा पिछली क्लास में एसी वाला विद्युत जनित्र, उसमें हमने दिक् परिवर्तक का उपयोग नहीं किया था। वहां पर जो वलय है वो बार बार विद्युत धारा की दिशा को क्या कर रहे थे, बदल रहे थे, तो हमें कौन सा करंट प्राप्त हो रहा था, एसी करंट। लेकिन यहां पर हम किसका उपयोग करेंगे, दिक् परिवर्तक का। और दिक् परिवर्तक सदैव हमेशा एक ही ब्रुश से उस भुजा के संपर्क में रहता है। ठीक है, यहां पर जो दिक् परिवर्तक है, जो वलय है, वो हमेशा एक ही भुजा, एक ही ब्रुश के साथ उसी भुजा के संपर्क में रहता है जहां से हमें करंट प्राप्त हो रहा है। और इस व्यवस्था से एक ही दिशा की विद्युत धारा क्या होती है, उत्पन्न होती है।
देखो, जो एसी जनित्र था उसमें हम जो वलय यूज कर रहे थे वो दो वलय यूज कर रहे थे और बार बार उनकी जो दिशा है वो क्या हो रही थी, ब्रूस के साथ बदल रही थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो Dc generator है इसमें हम जो दिक् परिवर्तक का यूज कर रहे हैं वो सदैव और सदैव एक ही ब्रूस के साथ फिक्स है, ठीक है, और उसी एक ही भुजा के साथ संपर्क में है जिससे हम करंट प्राप्त करना चाहते हैं। तो उससे होगा क्या कि बार बार धारा की दिशा नहीं बदलेगी और एक ही दिशा में हमें क्या होगी, विद्युत धारा प्राप्त होगी। और एक ही दिशा में प्राप्त होने वाली जो विद्युत धारा है उसी को हम कहते हैं डीसी करंट। तो इस प्रकार के जनित्रों को हम क्या कहते हैं, दिष्ट धारा जनित्र या डीसी जनित्र बोलते हैं, जहां से हमें एक ही दिशा में विद्युत धारा प्राप्त होती है। अब इसके फायदे क्या है, तो डीसी करंट के फायदे हैं कि डीसी करंट को हम स्टोर कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। हानि क्या है, तो हानि है कि डीसी करंट को हम सुदूर स्थानों तक प्रेषित नहीं कर सकते। यदि हम बहुत दूर स्थान तक इसको लेके जाना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में ऊर्जा का क्या होगा, ऊर्जा का क्षय होगा, हानि बहुत ही ज्यादा होगी। जैसे ए से बी टर्मिनल है और इनके बीच की दूरी समझ लीजिए एक हजार किलोमीटर है, तो ऐसी स्थिति में ए से बी बिंदु तक अगर हम डीसी करंट को लेके जाएंगे वायर के माध्यम से, तो बी बिंदु तक पहुंचते पहुंचते डीसी की मात्रा बहुत कम हो जाएगी, यानी डीसी करंट की मात्रा बहुत ही कम रह जाएगी, इसकी ऊर्जा के रूप में क्या हो जाएगी, हानि हो जाएगी। तो ये था आपका Dc generator. आगे बात करते हैं घरेलू विद्युत परिपथ, ठीक है, आपका जो इलेक्ट्रिक सर्किट होता है घर पर वो। अब जो आपका इलेक्ट्रिक सर्किट है उसमें क्या क्या चीजें होती है वो देखो। उसमें एक होता है भूसंपर्क तार। कौन सा होता है, भूसंपर्क तार। इसको हम साधारण भाषा में अर्थ वायर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अर्थ वायर। एक विद्युतमय तार होता है जहां से करंट आता है। एक क्या होता है, न्यूट्रल फेज होता है जिसको हम उदासीन तार कहते हैं। एक क्या होता है, न्यूट्रल वायर होता है, और एक होता है इलेक्ट्रिक वायर। तीन तरह के वायर देखने को मिलते हैं। एक अर्थ वायर होता है, एक इलेक्ट्रिक वायर होता है और एक न्यूट्रल वायर होता है। इलेक्ट्रिक वायर और न्यूट्रल वायर ये सीधे आपके जहां से विद्युत का जहां पर बोर्ड लगा होता है उस बोर्ड तक आते हैं। और यहाँ पर क्या लगा होता है, एक विद्युत मापी लगा होता है जो विद्युत को मापने का काम करता है कि कितनी विद्युत आ रही है, जो आपका साधारणतः मीटर लगा होता है। यहाँ पर एक वितरण बॉक्स लगा होता है जिसमें क्या होते हैं, जिसमें मेन स्विच होता है और अलग-अलग फ्यूज लगे होते हैं जो आपको परिपथ को शॉर्ट सर्किट से बचाने का काम करते हैं। और यहाँ से फिर क्या होते हैं, अलग-अलग तरह के स्विच के माध्यम से आपकी जो विद्युत है वो अलग-अलग यंत्रों तक पहुंचती है। तो ये आपका एक कॉमन सर्किट है जो आपके घरों में यूज होता है, ठीक है। आगे बात करते हैं घरेलू विद्युत की जो तारें हैं वो कितने प्रकार की होती है, तीन प्रकार की। अभी हमने देखा कि घरेलू सर्किट के अंदर जो वायर आती है वो कितनी होती है, तीन तरह की होती है। एक विद्युतमय तार यानी धनात्मक तार, एक उदासीन तार यानी कि ऋणात्मक तार और एक भूसंपर्क तार, ठीक है।
अब देखो, जो विद्युतमय तार होती है, जो धनात्मक होती है, जिस पर प्राय लाल विद्युत रोधी आवरण होता है। क्या होता है? लाल रंग का ऊपर आवरण लगा होता है प्लास्टिक का, वो वायर हमेशा कौन सा होता है? धनात्मक वायर होता है, विद्युतमय तार होता है, पॉजिटिव वायर होता है। दूसरा तार होता है जिस पर काले रंग का आवरण चढ़ा होता है, वो उदासीन तार होता है या क्या होता है? ऋणात्मक तार होता है, जिस पर काले रंग की कोटिंग ऊपर चढ़ी होती है, प्लास्टिक का आवरण लगा होता है। और तीसरा तार होता है अर्थिंग वायर, जिस पर कौन सा? हरे रंग का विद्युत रोधी आवरण चढ़ा होता है। यदि साधित्र के धात्विक आवरण में विद्युत धारा का सरण होता है तो हमें विद्युत आघात से बचाता है। अब ये काम क्या करता है कि जैसे कभी कभार कुछ शॉर्ट सर्किट हो गया है ना, तो ऐसी स्थिति में जो अधिक करंट उत्पन्न हो रहा है वो करंट कहाँ चला जाएगा? उस भू संपर्क तार के जरिए अर्थ में चला जाएगा, पृथ्वी में चला जाएगा, और ऐसी स्थिति में हमें किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होगा। यह धारा के सरण के समय अल्प प्रतिरोध पद क्या करता है? प्रदान करता है। यानी जब धारा का नुकसान होता है, जब कुछ शॉर्ट सर्किट हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में ये बहुत ही कम प्रतिरोध प्राप्त क्या करता है? प्रदान करता है, और जो ज्यादा करंट उत्पन्न हुआ है उसको कहां पर समाहित कर लेता है? उसको भूमि के अंदर समाहित कर लेता है, जिसकी वजह से हमें नुकसान नहीं होता है। तो ये तीन प्रकार के वायर होते हैं, धनात्मक, ऋणात्मक और भूसंपर्क तार। धनात्मक लाल रंग का होता है पॉजिटिव, और उदासीन काले रंग का होता है ऋणात्मक, और अर्थिंग वायर होता है वो हरे रंग का होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत में विद्युतमय तार और उदासीन तार के बीच में 220 वोल्ट का विभवांतर होता है। भारत में विद्युतमय तार और उदासीन तार के बीच में कितने वोल्ट का विभवांतर होता है? 220 वोल्ट का। यानी भारत के अंदर घरों के अंदर जो लाइट आती है, बिजली आती है, वो कितने वोल्ट की आती है? 220 वोल्ट की आती है। कैसे आती है? सबसे पहले जो विद्युत स्टेशन है वहां से खंभे जोड़ दिए जाते हैं। खंभों से आपके घर में जो मुख्य मेन सर्किट होता है, मुख्य आपूर्ति वाला बोर्ड, वहां पर लगा दिया जाता है। फिर वहां पर फ्यूज लगा होता है, फ्यूज के माध्यम से विद्युत मापी मीटर में आता है करंट, मीटर से आपके जो वितरण बॉक्स होता है उस वितरण बॉक्स में आता है, और उसके बाद वो अलग अलग पृथक पृथक परिपथ में क्या कर दिया जाता है? ट्रांसफर कर दिया जाता है। ठीक है, आगे बात करते हैं लघु पतन या शॉर्ट सर्किट की। तो आपने सबने शॉर्ट सर्किट के बारे में सुना भी होगा और पढ़ा भी होगा। तो शॉर्ट सर्किट क्या होता है देखें। जब विद्युतमय तार यानी पॉजिटिव वायर और उदासीन तार यानी नेगेटिव वायर यानी लाल और काला वायर दोनों जब लाल और काला वायर जब दोनों सीधे संपर्क में आ जाते हैं तो क्या हो जाता है? अतिभारण हो जाता है। अतिभारण का मतलब है कि विद्युत धारा की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। क्या हो जाती है?
विद्युत धारा की मात्रा काफी बढ़ जाती है और उसे क्या कहते हैं, उसे हम अतिभारण कहते हैं। हम कहते हैं कि लोड बढ़ गया है, अतिभारण कहते हैं। यह तब होता है जब तारों का विद्युत रोधन क्या हो जाता है, क्षतिग्रस्त होता है अथवा साधित्र में कोई क्या होता है, दोष होता है। यानी शॉर्ट सर्किट कब होता है, जब या तो दोनों वायर मिल जाते हैं। अब दोनों वायर कब मिलेंगे, जब उनके ऊपर की जो कोटिंग लगी हुई है, जो विद्युत रोधी आवरण लगा हुआ है, वो कहीं से टूट जाता है, कट फिट जाता है, तो दोनों वायर आपस में मिल जाते हैं। या फिर जो आपकी डिवाइस है उस डिवाइस में कुछ गड़बड़ी हो जाती है, वायरिंग खराब वगैरह हो जाती है, तो क्या होता है, शॉर्ट सर्किट होता है। तो ऐसी स्थिति में किसी परिपथ में विद्युत धारा एकदम से क्या हो जाती है, बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, बहुत अधिक हो जाती है, और इसे क्या कहते हैं, इसे ही हम लघु पतन कहते हैं, शॉर्ट सर्किट कहते हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं अतिभारण। अतिभारण क्या होता है, जब विद्युत तार की क्षमता से ज्यादा विद्युत धारा खींची जाती है तो यह अतिभारण पैदा करता है। यानी जब वायर के अंदर उसकी कैपेसिटी से ज्यादा विद्युत धारा प्रवाहित होने लगती है तो उसे कहते हैं अतिभारण की स्थिति। ठीक है, यानी हाई वोल्टेज, हम कहते हैं ना बहुत ज्यादा लोड बढ़ गया, हम सिंपल भाषा में ये कहते हैं कि लोड बढ़ गया है। लोड बढ़ने का मतलब क्या होता है कि आपके तारों के अंदर जो प्रवाहित विद्युत धारा की मात्रा है वो अचानक से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। ठीक है, और तार फिर बहुत ज्यादा गर्म हो जाते हैं और जलना शुरू हो जाते हैं। तो इसका कारण क्या है, कारण है एक तो आपूर्ति वोल्टता में दुर्घटनावश होने वाली वृद्धि। कभी कभार क्या होता है, आगे से जो इलेक्ट्रिक स्टेशन होते हैं वहां से विद्युत धारा अचानक से बहुत ज्यादा छोड़ दी जाती है, तो ऐसी स्थिति में जो आपूर्ति है वो वायरों के अंदर बढ़ जाती है और वायर उस वोल्टेज को सहन नहीं कर पाते, तो क्या हो जाती है, दुर्घटना हो जाती है। अगला, एक ही सॉकेट में जब बहुत से विद्युत साधित्रों को संयोजित किया जाता है। अगला कब होता है कि जब हमने एक ही प्लग या एक ही सॉकेट के अंदर एक से ज्यादा बहुत हेवी लोड वाली मशीन जोड़ दी, डिवाइस जोड़ दी, तो क्या हो जाएगा, वहां पर लोड बढ़ जाएगा और ऐसी स्थिति में वो सॉकेट जलना शुरू हो जाएगा। ठीक है, अब इसके लिए हम सुरक्षा क्या कर सकते हैं, तो सुरक्षा के लिए हम विद्युत फ्यूज लगा सकते हैं। जहां से अपने मेन वायरिंग हो रही है वहां पर हम विद्युत फ्यूज लगा सकते हैं, ताकि अगर कभी कभार वोल्टेज बढ़ गया तो विद्युत जो फ्यूज है वो क्या हो जाएगा, जल जाएगा, यानी टूट जाएगा बीच में से। तो ऐसी स्थिति में आगे से विद्युत फ्यूज के आगे जो आपके कनेक्शन लगा हुआ है उसमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। और क्या कर सकते हैं, वही भू संपर्क वायर यानी अर्थ वायर जोड़ सकते हैं, ताकि अगर करंट बहुत ज्यादा बढ़ गया तो वो उस समय वो विद्युत धारा उस भू संपर्क तार की मदद से कहां चली जाएगी, भूमि के अंदर चली जाएगी। यहाँ हम क्या जोड़ सकते हैं, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर जोड़ सकते हैं, एमसीबी जोड़ सकते हैं। जैसे ही करंट ज्यादा होगा तो आपका एमसीबी बंद हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा, तो उससे परिपथ में आगे विद्युत धारा प्रवाहित होना क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी। तो ये हो गए शॉर्ट सर्किट के कुछ उपाय। ठीक है, तो इस तरह आपका जो अध्याय तेरह था वो आज यहीं पे समाप्त होता है। हमने चैप्टर की व्याख्या टोटल चार क्लास में पढ़ी है। कितनी क्लास में? टोटल चार क्लास में हमने चैप्टर को बहुत अच्छे से समझा है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चारों क्लास आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर बहुत आराम से देख लें सभी क्लासेस, ताकि आपको आगे प्रश्न उत्तर समझने में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो अगली क्लास में हम इस चैप्टर के अब पाठ के भीतर जितने भी दिए गए प्रश्न हैं उन प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।